हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं, कक्षा ग्यारहवीं C B S E N C R T के अंतर्गत जो है हम इतिहास करेंगे। ये इतिहास काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, जो कि आज हमारा चैप्टर है लेखन कला और शहरी जीवन या राइटिंग्स एंड सिटी लाइफ, बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें मेसोपोटामिया के विषय में हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और जानेंगे हर एक पहलू। और ये टॉपिक कई मायने में हर एक क्लास के बच्चों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, चाहे वो सीबीएसई के बच्चे हो, चाहे एनआईएस के बच्चे हो, चाहे यूपी बिहार बोर्ड के बच्चे हो, इवन की जो कंपटीशन तैयारी करते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्या प्राचीन मेसोपोटामिया शहर किस के बारे में क्या जानती हैं? मेसोपोटामिया का एक शहर था किश। आखिर ये किस शहर जो था किन कारणों से कितना महत्वपूर्ण था? और ये क्वेश्चन जो है कई मायने में महत्वपूर्ण भी बनता है इसके अंतर्गत, क्योंकि जो प्राचीन हमने शहर मेसोपोटामिया के बारे में हम यहाँ पर जान रहे हैं, उसमें एक शहर था किश। किस के बारे में आप क्या जानते हैं, किस के क्या विशेषता है और इसका रूलर कौन था, कौन चलाता था इसको। अब देखिए यहाँ पर बात यही जो है प्रकाश डालने वाली है कि प्राचीन मेसोपोटामिया शहर किस बेबीलोन से 12 किलोमीटर पूर्व में स्थित है। देखिए मेसोपोटामिया शहर जो है किस जो है वो बेबीलोन बेबीलोन से 12 किलोमीटर पूर्व में ये स्थित था और यह शहर लगभग 3000 ईसा पूर्व शासक अर्तुंग के अधीन फला फूला। अब देखिए यहाँ पर अर्तुंग जो था इसका मेन शासक था, जिसने ईरान पर आक्रमण किया और उसे लू-, लूटपाट के अधीन कर दिया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब कुछ बच्चे ये भी कंफ्यूजन में रहते हैं कि बी सी ई का मतलब क्या है। ईसा पूर्व यहाँ तो लिख दिया गया है, लेकिन बी सी ई का मतलब क्या होता है? बी सी ई का मतलब होता है बिफोर द कॉमन एरा, और कई जगह पर आपको ये लिखा हुआ मिलेगा before the Christians era, Christian era. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पर। तो ये आप समझ सकते हो कि ये बैकवर्ड की बात बताई जा रही है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। तीन हजार ईसा पूर्व यहाँ पर एक शासक था उर्तुंग, और उर्तुंग जो है यहाँ पर किस शहर पर राज किया, और यहाँ क्योंकि ये जिसने ईरान पर आक्रमण किया और उसे लूटा भी, काफ़ी लूट मार जो है मचाई, और देखा जाए तो इस शहर में शासक जो था यही था।
कहते हैं 2800 से लेके 2300 ईसा पूर्व की अवधि के दौरान ये शहर काफ़ी समृद्ध के चरम पर पहुँच गया, यानी काफ़ी समृद्ध हो गया, काफ़ी फली फूली। जर्नल सी बात है, ये काफ़ी शहर फल फला फूला। और कहते हैं ये 600 ईसा पूर्व तक फलता फूलता रहा। आप देखिए ये 600 ईसा पूर्व तक ये फलता फूल फूलता रहा। और किसकी पहली महिला शासक जो थी, क्यू बाबा थी, जो 2450 ईसा पूर्व में सिंहासन पर बैठी थी। 2450 ईसा पूर्व में सिंहासन पर एक महिला शासक बैठी जो कु बाबा थी। और आपको समझ में आ ही गया होगा कि 3000 पूर्व ईसा पूर्व जो इसमें शासक था उर्तुंग था। और ये मेसोपोटामिया के प्राचीन शहर था, जो कि मेसोपोटामिया शहर से जो किस था, बेबीलोन शहर से, जो बेबीलोन शहर था, बेबीलोन शहर से 12 किलोमीटर पूर्व में स्थित था। कहते हैं यह उत्खनन कार्य फ्रांसिस पुरातत्वविदों द्वारा 1912 से लेके 1914 ईस्वी के मध्य किया गया था। और पुरातत्वविदों द्वारा यह जिगोरेथस एक मंदिर और व्यापक महिलाओं की खुदाई की गई थी। यानी देखा जाए तो 1912-1914 में जब खुदाई किया गया तब जाके मेसोपोटामिया की यह शहर किश के बारे में हमें पता चला और इसके बारे में विस्तृत जानकारी हमने इकट्ठा कर पाए। तो ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है एग्जाम व्यू से कि प्राचीन मेसोपोटामिया शहर किश के बारे में क्या जानते हो। तो आप तो जान ही गए होंगे इसके पुरुष शासक भी कौन थे, इसके महिला शासक भी कौन हुए, ये जो बेबीलोन शहर से कितने किलोमीटर दूर है, ये कितने सालों में फली फूली। तो हमने सारी बातें यहाँ पर जो है विस्तार पूर्वक अध्ययन किया, जो काफ़ी एग्जाम व्यू से महत्वपूर्ण था। और आपको इस क्वेश्चन को नोट भी करना चाहिए, अपने कॉपी पे जो है लिखना भी चाहिए, जो एग्जाम व्यू से आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहे। ठीक है, इसको क्वेश्चन को बार बार समझिए, सोचिए, काफ़ी आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि कहते हैं करत करत अभ्यास जन्मति हो सुजान रस्सी आवत जात तो शिल्पे भरत निशान। यानी जो बच्चे जो है बार बार कोशिश करते हैं, बार बार मेहनत करते हैं, वो जर्नल सी बात है, कामयाबी उनको ही कदम चूमती है। ठीक है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। तो दोस्तों अगर ये बात समझ में आई, क्वेश्चन अच्छा लगा, अगर आप दिल से Tripan study centre का मदद करना चाहते हो, मन में जो है एक विश्वास है कि ये चैनल अच्छा है, आपके हेल्पफुल है आपके लिए, तो जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है, व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाना है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, तो जनरल सी बात है, इनको सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए, तभी जो है आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और आपको पता है कि Tripan study centre eighth से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और कौन सा नोटिफिकेशन किस क्लास का कौन सा सब्जेक्ट कब आ जाए ये शायद आपको नहीं पता होगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो ये आपके मोबाइल में सेव होता है और जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा तो वो आपको दिखेगा। अगर वो आपके क्लास का होगा, आपके लिए ज़रूरी होगा, तो आप उसको देखिएगा, समझिएगा और एग्जाम में अच्छे अंक प्राप्त कर सकिएगा। सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।